हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं एग्रोटेक फूड इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का quarter three F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। एग्रोटेक फूड इस कंपनी की बात करें तो कंपनी के रिजल्ट्स आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट से वो लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है और कंपनी का ये स्टैंड अलोन रिजल्ट देखने को मिलता है। ठीक है, कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर twenty two thousand four hundred sixty one lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी का इनकम है वो तेज़ी से कम होता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर एंड अलग अलग बहुत सारे एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर twenty one thousand five hundred fifty million sorry lakh rupees का देखने को मिलता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम कम हुई है वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी कम होते हुए नजर आ जाता है, जो एक अच्छी बात है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो भाई टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट इस क्वार्टर के अंदर six hundred seventy seven lakh rupees का देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर ऑलमोस्ट दुगना हो चुका है, जो एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है और दुगने से भी ज़्यादा हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। कंपनी के आप लोग E P S earning per share आप लोग देखने जाओगे तो अर्निंग पर शेयर के अंदर भी एक अच्छा जंप देखने को मिलता है। Two point eight two rupees पर कंपनी का ई पी एस ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले दोनों जगह पर कंपनी का रिजल्ट अच्छा देखने को मिलता है। ओवरऑल एग्रोटेक एग्रोटेक फूड्स की बात करें तो भाई कंपनी ने बढ़िया रिजल्ट निकाले हैं, दोनों stand alone and consolidated result आप लोग देखने जाओगे तो ठीक है। बाकी यार इस कंपनी के अंदर करना क्या चाहिए इसकी बात कर लेते हैं अभी। सबसे पहले कुछ लेवल्स की बात करें तो भाई कंपनी के शेयर में नौ सौ रुपये पर एक अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन देखने को मिलता है। ये लेवल्स के ऊपर आप लोग इस कंपनी के अंदर खरीदारी करके चल सकते हो। बाकी यार बहुत सारे खरीदारी करने के सपोर्ट लेवल्स देखने को मिल जाते हैं इस कंपनी के अंदर। मेरी यहाँ पर से हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर को सलाह ये रहेगी कि यार इस कंपनी के अंदर खरीदारी करनी है तो भाई एक लेवल छोड़कर एक लेवल्स के ऊपर कंपनी का शेयर गिरता है तो खरीदारी करके चलो। जिन लोगों ने यहाँ पर से आठ सौ रुपये पर खरीदा वो लोग यहाँ पर से डायरेक्टली सात सौ रुपये पर खरीदो, सात सौ पचास पर मत खरीदो। तो इस प्रकार से यहाँ पर एक छोड़ के एक यहाँ पर अच्छे सपोर्ट के ऊपर खरीदारी करके चलो। एग्रोटेक फूड यहाँ पर कंपनी बढ़िया है, कंपनी का यहाँ पर से रिजल्ट भी अच्छा निकल के आया है। उस हिसाब से देखने जाए तो यार इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने के मौके है, पर कंपनी रिस्की कंपनी है, रिस्क कैपिटल को ध्यान में रखते हुए चलना। बिकवाली करना चाहते हो तो एक हज़ार रुपये का लेवल है और एक हज़ार नब्बे रुपये का लेवल है जहाँ पर आप लोग बिकवाली कर सकते हो। ग्यारह सौ रुपये पर भी इस कंपनी के अंदर बिकवाली करके चल सकते हो। ठीक है, कंपनी के बारे में एक और चीज़ आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ, जो आप लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर रिस्की इन्वेस्टमेंट करते हो ना, तो यार ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। कंपनी यहाँ पर से दो हज़ार नौ के अंदर आप लोग देखने जाओगे तो यार ये कंपनी का शेयर मात्र सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर ट्रेड हुआ करता था आज से बारह तेरह साल पहले, ठीक है। ये कंपनी का share seventy five rupees eighty rupees पर ट्रेड हुआ करता था। ऑलमोस्ट यहाँ पर ये कंपनी ने पिछले दस साल के अंदर आप लोग देखने जाओ, पिछले बारह तेरह साल के अंदर इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को एक हज़ार टका का रिटर्न कमा कर दिया है, जो एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। इसी के साथ साथ कंपनी का जो शेयर है ना, जब यहाँ पर अच्छी तेज़ी दिखाता है तब यहाँ पर तेज़ी दिखाता है, और गिरावट आती है ना तब यहाँ पर पचास साठ परसेंट कंपनी का शेयर ईजीली लुढ़क जाता है। तो ये चीज़ भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। एग्जाम्पल भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर कंपनी का शेयर दो सौ छियासठ, दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर रुपये के आसपास कंपनी का शेयर ट्रेड हुआ करता था, और वही शेयर यहाँ पर से ऑलमोस्ट नब्बे रुपये पर आ चुका था, ठीक है। तो यार बहुत बड़ी मतलब सत्तर परसेंट की गिरावट दिखाई थी। उसके बाद यह कंपनी के शेयर में फिर से एक बहुत ही अच्छी तेजी आई, सत्तर रुपये अस्सी रुपये का शेयर आठ सौ सात सौ रुपये तक पहुँच गया, और उसके बाद बहुत ही बड़े कंसल्टेशन फेज के बाद फिर से एक गिरावट आई, तीस चालीस चालीस परसेंट तक की गिरावट आई कोविड नाइन्टीन वक्त है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फिर से एक बार तेजी आई है, फिर से कंपनी का शेयर एकदम यहाँ पर चालीस परसेंट के आसपास गिरता हुआ नजर आया, चालीस से पचास परसेंट तक की गिरावट दिखा देखने को मिली। फिर से एक तेजी आ रही है, पॉसिबिलिटीज ये है कि यार ये जो यहाँ पर ऊपर के दो लेवल्स ब्रेकआउट कर देता है तो यार बारह सौ रुपये तक ये कंपनी का शेयर जा सकता है, ठीक है। इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रखिए, इन्वेस्टेड नहीं हो तो मैंने जो लेवल्स बताए हुए हैं उन लेवल्स के ऊपर खरीदारी करके चल सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye of good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.